एल्लो दोस्तों तो कैसे हैं तो दूस्तों स्वागत है अपनिस को ने लुजा कि अपिेसोर में आज की ओप कर लाओकरने बिल्कुल लेटिस्ट रुफरेश टेक ने ऊसकी बात तो उचलिपी आज की वीडियो को प्रैक्निज को श्टर्ट करते हैं वह खेंग है कि वही पहली निए वन रिकल कराती है यह रेडमी आपढ़ाई की तरफ से तो तो फाइनली जो एडमी के हैर उने वाले उनकी व्यूचिंग डेट सामने आ गई आ है तो यह जो रेडमी के एरडोट वने वले है यह होने वले इंडिया वे 26 माई को लॉज यह जो दोस्तों इसकी पर हमने एक सेप्टेट वीडियो भी बनाई है एरडोट के उपर जिसमें वने बात करें इसकी स्पेसिकेशन की तो अगर आप वीडियो देखने जाते तो पर 26 वे को करेगी और दोस्तों बचेट के अंदर होने वाले है यह यानिक जो ऑडन की प्राइज होनी वाली एक बजट अगेमेंट के अंदर और बहुत ही चीप प्राइज होने वाले है यानि बहुत ही कम प्राइज में हमें देखने को मिल सकते है राडमी के आइफ़ाने डिन नेखने को दोस्तों आप लोगोने अब तक कोई अब आईफ़न के बॉक्स के नदर एक एरपोट साथ में मिलते थे तो दोस्तों आइफ़ोनने इसको लेकर अपनी policy में change कर रहा है कि जो अब iPhone 12 होने वाला है उसमें company शायद airports को box के अंदर ना दे कर आपको अलग से airports buy करने होंगे हज़ दोस्तों आप कहेंगे यह क्या मज़ा कर तो दोस्तों यही जो new sun निकल करा रही है यही है कि जो iPhone 12 होने वाला है उसके साथ शायद आपको box के अंदर airports ना मिले आपको phone के लिए airports अलग से पैसे देखकर buy करने हो दोस्तों Apple के phone वैसे इतने costally होते है उसके अंदर accessories वैसे इतनी कम होती है और Apple ने अपनी policy में change करकर एक और नया गदम उठाया जिसमें Apple ने कहा है कि iPhone 12 के साथ आपको airports नहीं मिलेगे यह दोस्तों यह तो थोड़ी बात अच्छी नहीं लगी कि airports के लिए आपको अलग से खर्चा करना पड़ जाएगा लेकिन देखते है कि क्या होता है आगे जो अभी तक news निकल करा रही है उसके साथ तो यहीं है कि Apple अपने iPhone 12 के साथ आप लोगों को बॉक्स के अंदर airports ना देकर कहेगा कि अलग से खरी दिये तो देखते है कि क्या होता है आने वले टाइम में तो अगली निकल करा थी हमारी वो निकल करा थी सैंसंग की तरफ से तो तो सैंसंग की सैंसंग ऐस्ट लिए सब्सक्राइब कर दिया जो कि अपने एक नए एडिशन लॉंच कर दिया जो कि है समसिंग एज़्टे टेक्टिकल एडिशन अनुद्ध टेक्टिकल एडिशन फैडरल गोर्मेंट एंड डिफेंस दिपार्टमेंट के लिए इसमें आपको बहुत से खास कि ऐसमें प्राइवेट ने युज कर पाएंगे और अपको इसमें देखने को मिलता है बोडी वियर से और बी मोड आपको इसंट संसंग ऐस्ट टेक्टिकल एडिशन में देखने को मिलते यह तो दोस्द इसपैशली लॉंच हो है फैडरल कोर्मेंट और डिफैंस ताकि ऑपो की तरफ से तो दोस्तों जो ओपो की X2 Series का नए स्मार्टफ़न उपो X2 Neo इसको लोज कर दिया गया जर्मानी में अभी और दोस्तों जो आपको इसमें चिपसेट देखने को मिलेगा प्रोसेसर देखने को मिलेगा स्नैपड्राइगन का 765G दोस्तों उमीद है कि इसको इंडिया में भी एक्सटू सीरीज को बहुत जल्द लूँच करा जाएगा देखते हैं कि इस ओपो की एक्सटू सीरीज को इंडिया में कब लौच करा जाएगा तो दोस्तों जो आज की मारी अगली निज निकल कराती है वो निकल कराती है अरोगय से तू अब वह कंपलसरी कर दिया जाएगा जो लोग ट्रैवलर्स ट्रैवलर्स के लिए जैसे कि अब फ्लाइट्स वगारा शु तो यह अच्छी बात है कि अरोगय से तुए सबक्राइब में होगा तभी आपको फ्लाइट में अंट्री मिलेगी अगर आपको पर नहीं होगा तो अफ्लाइट में ट्रैवल नहीं कर पाएंगे तो यह अच्छे श्टाप उठाए गोडमें ने जो अगली निज निकल कर तो इसमें आपको देखने को मिले शायद बायर्लैस चार्जिंग का सपोर्ट भी तो 25 मही को यह हमें देखने को मिलेगा रियल मी बर्ड्स एयर नियो अगली निकल करती वह निकल करती मोटो की तरफ से तो दोस्तों जो मोटो का नए स्मार्टफन है मोटो जी एट पापर लाइट उसको इंडिया में लौश कर दिया गया है और इसको जो लॉंच करें वह करें आठ जाहर नो सुनिन यानवे की प्राइस के अंदर और जो इसकी सेल होने वाली वह होने वाली 29 मही को आप इसको 29 मही को बाइक कर पाएंगे वह भी फिलिपकार्ट पे हां जी दोस्त इसको फिलिपकार्ट पे सेल करा जाएगा और जो आपको इसके अंदर प्रसेसर देखने को मिलता है युपी 35 & 5000 mh की बैटरी आपको इसके अंदर देखने को मिल सकती है तो 29 मही को इसकी सेल स्टार्ट हो जाएगी तब से आप इसको बाइब कर सकते 8900 दिन आने वे रुप 12 mh की बैटर देखने को मिलती है और इसकी प्राइस की बात करता है बरेखने को मिलता ही एच्वी सब्सक्राइब करते हैं तो दोस्तों बस आज की वीडियो में इतना ही था वीडियो चीनल को सब्सक्राइब देना और होसों की वीडियो को शेर भी कर देना फिल में आप लोग से मेल तो नेक्स्ट वीडियो में